प्यारे विद्यार्थियों, सुप्रभात। मैं रीना यादव, Suraj School Bawal से Hindi विषय की अध्यापिका, आज आपको अपनी व्याकरण की पाठ्य पुस्तक का पांचवा अध्याय लेकर प्रस्तुत हुई हूँ, जो कुछ इस प्रकार है। हमारे पांचवें अध्याय का नाम है शब्द मंजूषा, जिसमें हम आज अध्ययन करेंगे पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, अनेकार्थक शब्द, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, ध्वनिबोधक शब्द, समूहवाची शब्द आदि। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि हमारे अध्याय का नाम शब्द मंजूषा यानी वोकैबुलरी, जिसमें हम पहला अध्ययन करेंगे पर्यायवाची शब्द सिनोनियम्स। पर्यायवाची शब्द मेरे प्यारे बच्चों क्या होता है? पर्याय देने वाले यानी समान अर्थ रखने वाले शब्दों को क्या कहा जाता है? पर्यायवाची। इसलिए बेटा जब ये समान अर्थ देते हैं तो इनको क्या कहते हैं? समानार्थी शब्द भी कह देते हैं। यानी पर्यायवाची शब्दों का दूसरा नाम क्या होगा? समानार्थी शब्द। जैसे कि आप देख पा रहे हैं पिक्चर दिखाई हुई है, माताजी है और पिताजी हैं। अब पिताजी है, पिताजी को हम क्या क्या कहते हैं? और जनक, अब्बा, जन्मदाता। इसी तरह से माता को क्या कहते हैं? माँ, जननी, अम्बा, अम्मी। इसी तरह से बहुत सारे ढेरों एग्जाम्पल है हमारे पास, जैसे पुत्र, बेटा, सुत, तनय, बे, पुत्री को क्या कहेंगे? बेटी, सुता, कन्या। इसी तरह से अगर हम देखें जैसे मनुष्य, मनुष्य को क्या कहते हैं? मानव, नर, मनुज। अब हम दोस्त को, मित्र को खूब कहते हैं, हम दोस्त कहते हैं, सखा कहते हैं, सहचर कहते हैं। तो ये जो एक से अधिक यानी समान अर्थ जो बता देते हैं, तो समान शब्द जो बताते हैं वो क्या कहलाते हैं? समानार्थी यानी पर्यायवाची शब्द। तो पर्यायवाची शब्द किसे कहते हैं? समान अर्थ देने वाले शब्दों को समानार्थी शब्द कहते हैं। ठीक है, और नेक्स्ट इसी का ही क्या कहते हैं कि समानार्थी शब्द या पर्यायवाची शब्द भी कह देते हैं। आगे हम अध्ययन करेंगे, दूसरा हमारा टॉपिक आता है विलोम शब्द। विलोम शब्द किसे कहते हैं बेटा? किसी शब्द का विपरीत या उल्टा अर्थ बताने वाले शब्द को क्या कहेंगे? विलोम या विपरीतार्थक शब्द, जिसे इंग्लिश में हम क्या कहते हैं? एंटोनियम्स। और पर्यायवाची शब्द था सिनोनियम। तो विलोम शब्द क्या होते हैं? जो उल्टा अर्थ दे यानी विपरीत अर्थ दे, तो उसको हम विलोम शब्द भी कह देते हैं और विपरीतार्थक शब्द भी। जैसे आप देख पा रहे हैं मृत्यु, अब मृत्यु होना और एक जन्म होना, तो दो आपस में क्या है, ये दोनों ओपोजिट है, तो ये विलोम हो गए। अच्छा बुरा, मारना बचाना, आदि अंत, छोटा बड़ा। इसी तरह से मरना जीना, गुण दोष, आक्रमण, रक्षा, आरंभ, समाप्त। तो ये क्या कहलाते हैं कि एक तो उसका ओपोजिट है, यानी आरंभ हुआ, कोई कार्य शुरू हुआ और दूसरा क्या हो गया, समाप्त हो गया, तो उसका क्या हो गया, ये विलोम शब्द हो गया, यानी विपरीत शब्द हो गया। जैसे लघु दीर्घ, लघु क्या होता है छोटा और दीर्घ क्या होता है बड़ा, तो ये आपस में क्या है, ओपोजिट है, इसलिए ये सब क्या कहलाते हैं, विलोम शब्द। यानी विलोम शब्द को हम और किस नाम से जानते हैं, विपरीतार्थक शब्द के नाम से। तो नेक्स्ट हम पढ़ेंगे बेटा, हमारा थर्ड पार्ट आता है अनेकार्थक शब्द। आप देख पा रहे हैं इसी के में ही इसका अर्थ छिपा हुआ है, अनेक प्लस अर्थक, यानी अनेक अर्थ देने वाले शब्दों को क्या कहेंगे, अनेकार्थक शब्द। जैसे आप देख पा रहे हैं कि इसमें दिया हुआ है अर्थ। अब अर्थ को बेटा क्या क्या कहते हैं, इसके क्या क्या मीनिंग हो सकते हैं और क्या क्या अर्थ देता है ये, धन भी कहते हैं इसको, मतलब भी कहते हैं, व्याख्या, प्रयोजन। तो यानी अर्थ के कितने अर्थ हो गए, धन, मतलब, व्याख्या, प्रयोजन। इसी तरह से कर, अब कर को हम हाथ भी कहते हैं, टैक्स भी कहते हैं, किरण भी कहते हैं और सूंड को भी कर कहते हैं। इसी तरह से काल हो गया, काल को क्या क्या कहते हैं, समय भी कहते हैं कि काल आ गया यानी मौत आ गई, मौसम भी कहते हैं और अवसर भी कहते हैं। तो इसलिए इनके बहुत सारे अर्थ बताए, यानी अनेक शब्दों के एक अर्थ देने वाले, अनेक अर्थक अनेक अर्थ देने वाले शब्दों को क्या कहेंगे, अनेकार्थक। आप देख रहे होंगे कनक, कनक का क्या होता है, सोना, धतूरा, गेहूँ, ठीक है। नेक्स्ट हम आगे पढ़ते हैं कि हमारा अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द क्या कहलाता है, जब अनेक शब्द होते हैं और उसका हम एक शब्द बना देते हैं वो क्या कहलाता है, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द।